आज हम ऐसे एक बैग बनाएँगे। शॉपिंग बैग है ये। आइए देखते हैं ये बैग कैसे बनाना है। आज की बैग बनाने के लिए हमने ये पर्दे का फैब्रिक लिया है। ये पुराना पर्दा था, इसको हमने ये कटिंग किया है। इसका मेजरमेंट हम बता देंगे। इससे पहले हम इसके बैक साइड में ये राइस बैग इसके पीछे हम जोड़ेंगे। ऐसे यहाँ से हम कट करके इसे ये बैग इसके पीछे हम जोड़ेंगे। ऐसे हमने ये तीनों पीस बना लिए हैं, ये दो पीस और ये साइड के लिए। और इसके लिए हमने ये ब्लाउज़ पीस है, इसके दो पीसेस अस्तर के लिए हमने कटिंग किए हैं। और ये तीसरा पीस हम इसके साथ ही जोड़ देंगे, इसके पीछे हम ये अस्तर जोड़ देंगे। ऐसे हमने ये दो पीस लिए हैं। देखो इसके पीछे हमने ये राइस बैग चारों साइड से सिलाई करके जोड़ी है और इसका मेजरमेंट है फिफ्टीन इंचेस, पंद्रह इंच बाय सत्रह इंच। पंद्रह बाय सत्रह के ये दो फैब्रिक के पीसेस हमने लिए हैं और दो अस्तर के पीसेस लिए हैं। और ये हमने ये इसके पीछे हमने ये अस्तर जॉइन किया है। इसका मेजरमेंट है fifty two inches, fifty two inches by पाँच इंच का ये एक पीस हमने लिया है। इसमें से हम ये फैब्रिक के पीसेस साइड में रखते हैं और ये अस्तर के दो पीसेस लेते हैं। और ये फिफ्टीन इंचेस की साइड है, ये साइड फिफ्टीन इंचेस की है। तो यहाँ हमें सेंटर का मार्क करना है। इसे फोल्ड करके ये हमने सेंटर का मार्क किया है और सेंटर से दोनों साइड से टू एंड हाफ इंचेस, एक साइड में टू एंड हाफ इंचेस, एक साइड में ऐसा हम मार्क करेंगे और ऊपर से हम पाँच इंच मार्क करेंगे और एक इसे बॉक्स बनाएंगे। इसके ऊपर हमें कटिंग करना है। ये हम कटिंग करेंगे और दोनों अस्तर हमने साथ में लिए हैं, दोनों अस्तर हैं। और ये सत्रह इंचेस की साइड है, ये साइड सत्रह इंचेस की है। और यहाँ हम इसे कटिंग करेंगे।
इसे हमने कटिंग किया। इसके बाद हम एक फैब्रिक का पीस लेंगे। ये दोनों को हमें सेपरेट करना है। एक पीस एक के ऊपर हम रखेंगे। देखो ऐसे, ये इसकी सीधी साइड है। अगर आप प्रिंटेड फैब्रिक लेते हैं तो ये सीधी साइड हम इसके ऊपर रखेंगे ऐसे। और जैसे हमने कटिंग किया है वैसे हमें सिलाई करना है। यहाँ से ऐसे ऐसे यहाँ तक हम सिलाई करेंगे, ऐसे ही इसके ऊपर ऐसे हमने सिलाई की है। और ये सिलाई होने के बाद हम अंदर का जो ये फैब्रिक है वो हम पहले ऐसे कटिंग करेंगे। और ये फैब्रिक कटिंग होने के बाद हम ये जो कॉर्नर है उसके ऊपर इसे छोटा सा कट लगाएंगे, छोटा सा हम कट करेंगे। और ये होने के बाद हम ये अस्तर का पीस ऐसे अंदर करेंगे। और इससे पहले हम ये कॉर्नर्स भी ऐसे कटिंग करना है। ऐसे ये दोनों कॉर्नर्स हम कटिंग करेंगे और इसके बाद हम ये सीधी साइड करेंगे ऐसे। ऐसे ये सीधी साइड करने के बाद हम यहाँ ऐसे यहाँ से यहाँ तक टॉप स्टिच करेंगे और इसके बाद ये अस्तर और फैब्रिक हम साथ में जोड़ेंगे। ऐसे ही हमें इसके ऊपर करना है। यहाँ से यहाँ तक हम सिलाई करेंगे, इसके बाद ये जोड़ देंगे। ऐसे हमने ये दोनों पीसेस यहाँ से यहाँ तक हमने सिलाई की और ये हमने चारों साइड से यहाँ हमने सिलाई नहीं की है। इसके बाद हम ऐसे हमने दोनों पीस बनाए। इसके बाद हम एक पीस लेंगे अंदर की साइड में, ये सीधी साइड है, ये उल्टी साइड है, मतलब अंदर की साइड है, तो ये हम ऐसे करेंगे, ये लेवल में इसको फोल्ड करेंगे ऐसे, और यहाँ कॉर्नर पर एक सिलाई करेंगे और इसके ऊपर हम एक सिलाई करेंगे। ऐसे ही हमें इसके ऊपर करना है, यहाँ यहाँ ऐसे ही हम इसके ऊपर करेंगे। इसके बाद ये हमने 52 इंचेस बाय 5 इंचेस का ये पीस हमने लिया था। ये हम जो एक्स्ट्रा कट करेंगे उतना आप कम भी ले सकते हैं। इसके बाद एक साइड में हम इतना एक बड़ा फोल्ड करेंगे और एक फोल्ड करेंगे ऐसे, यहाँ एक सिलाई करेंगे, यहाँ एक सिलाई करेंगे। ऐसे हमने यहाँ और यहाँ सिलाई की और ये हमने दोनों पार्ट्स ऐसे ऊपर से सिलाई करके जॉइन किए थे, तो यहाँ दो सिलाई ऐसे दिखेंगे।
इसके बाद हम कोई भी एक साइड लेंगे, ये जहाँ से हमने सिलाई की है वो हम यहाँ जोड़ेंगे। ये हम बाहर से पाइपिंग करेंगे, आप चाहे तो अंदर की साइड में भी ले सकते हैं। ये हम यहाँ से यहाँ तक जोड़ेंगे ऐसे। ये देखिए हमने यहाँ तक जॉइन की। इसके बाद हम ऐसे करेंगे। देखो इतनी स्ट्रिप ये एक्स्ट्रा है, ये हमने यहाँ दो बार फोल्ड किया था, वैसे हमें यहाँ पर दो बार फोल्ड करना है। इतना एक फोल्ड और इतना एक फोल्ड हो जाएगा। इसके बाद जो एक्स्ट्रा स्ट्रिप है वो हम ऐसे कटिंग करेंगे। ऐसे हमें सीधी स्ट्रिप करना है पहले और बाद में हम ये एक्स्ट्रा स्ट्रिप कटिंग करेंगे। देखो इतनी एक्स्ट्रा है, आप यहाँ से इसमें से दो इंच एक्स्ट्रा लेके इतनी बड़ी लेने की ज़रूरत नहीं है, ये सात इंच एक्स्ट्रा हुई है, या आप स्ट्रिप छोटी भी ले सकते हैं। इसके बाद हम पहले ऐसे एक फोल्ड और इसके बाद और एक फोल्ड, ये ऐसे इसी के लेवल में हम पहले फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद हमें यहाँ और यहाँ एक सिलाई करेंगे और बाद में ये जोड़ देंगे। तो ऐसे हमने ये दूसरी साइड जॉइन की। इसके बाद ये दूसरा पीस हम लेंगे, इसको भी हमें इसी तरह से चाहे तो आप क्लिप लगाकर भी ये जोड़ सकते हैं। ये हम ऊपर की साइड से जोड़ देंगे। ऐसे हमने ये दोनों साइड जॉइन किए हैं। ये सिलाई आप अंदर की साइड में भी ले सकते हैं। इसके बाद हम इसके ऊपर पाइपिंग करेंगे। ये पाइपिंग आप मैचिंग फैब्रिक की भी बना सकते हैं। ये हमने ब्लैक कलर की तैयार पाइपिंग ली है और इसको हम ऐसे जोड़ेंगे। देखिए ऐसे हमने यहाँ से एक फोल्ड, छोटा सा एक फोल्ड करेंगे ऐसे, और यहाँ से एक फोल्ड करेंगे ऐसे, और ये पाइपिंग हम यहाँ से यहाँ तक जोड़ेंगे। यहाँ भी हमें इसी तरह से फोल्ड करना है और दोनों साइड जोड़ेंगे। ऐसे हमने दोनों साइड से पाइपिंग की है। और ये पाइपिंग होने के बाद हम, हमने ये दो स्टिक लिए हैं। ये आर्ट एंड क्राफ्ट के दुकान में मिल जाएंगे। और ये हमने एक मॉल से आर्ट एंड क्राफ्ट का के जो शॉप होते हैं वहीं से लाए हैं। और इसका मेजरमेंट है ट्वेल्व इंचेस, बारह इंच के हमने ये दो स्टिक लिए हैं। और ये साइड पंद्रह इंच थी, ये साइड पंद्रह इंच थी। तो ये हम इसके अंदर ऐसे डालेंगे, एक एक बार यहाँ से डालेंगे। इसके बाद ये थोड़ा सा हमें ऐसे करना पड़ेगा। ये अगर लूज़ रखते हैं तो ये इजीली बाहर आ सकते हैं। देखो इसके बाद ये भी हम इसी तरह से अंदर डालेंगे, थोड़ा सा ऐसे ऐसे करके इसको अंदर डालना पड़ेगा। ये ऐसे थोड़े से टाइट ही होना चाहिए। एकदम इजीली जाएँगे तो यहाँ से ये लकड़ी बाहर आ सकती है। तो इसके लिए हमें ये थोड़ा सा टाइट ही होना ज़रूरी है। इसके बाद तो ये बैग हमारे इसे कंप्लीट हो गई Shopping bag. बहुत सुंदर दिखती है।